नमस्कार, आप देख रहे हैं देश की आवाज और मैं हूं आपके साथ शीनम शर्मा। इस प्रोग्राम के जरिए हम आपको रूबरू करवाते हैं उन मुद्दों से जो सीधा जनता से सरोकार रखता है। और आज भी हम आपके लिए एक ऐसा ही मुद्दा लेकर आए हैं जो बेहद गंभीर है, जिसे आम जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं हरियाणा के अलग अलग जिलों में सफाई कर्मचारियों की ओर से की जा रही हड़ताल की। सफाई कर्मचारियों की हड़ताल का आज तीसरा दिन है और इसके बाद भी सरकार इस पर चुप्पी साधे बैठी है। तो सफाई कर्मचारियों की ओर से लगातार हड़ताल की जा रही है। 3 दिन हड़ताल करते हुए उन्हें हो गए हैं। प्रदेश के अलग अलग जिलों में हड़ताल उनकी ओर से की जा रही है, लेकिन फिर भी सरकार अभी तक इस पूरे मुद्दे को लेकर गंभीर है, जो कि उसे लेकर चुप्पी साधे अभी तक सरकार बैठी हुई नजर आ रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है, सरकार के खिलाफ नारेबाजी प्रदर्शनकारियों की ओर से की जा रही है और कहीं ना कहीं अपनी मांगों को मनवाने के लिए प्रदर्शन इनकी ओर से नजर आ रहा है। तो समान काम समान वेतन की जो मांग है, इसके अलावा कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने, इन सभी मांगों को लेकर लगातार प्रदर्शन वो कर रहे हैं। तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। हरियाणा के अलग अलग जिले में रेवाड़ी, सिरसा, अलग अलग जिलों से ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर बेहद गंभीर ये मुद्दा है। तो चलिए आज के सवालों की बात करते हैं। देश की आवाज में हम जिन भी सवालों की बात करते हैं उन पर आपकी राय लेंगे। हरियाणा में क्यों ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश हैं? सफाई कर्मचारियों की हड़ताल कहां तक जायज है? लगातार हड़ताल उनकी ओर से की जा रही है, सरकार क्यों हड़तालियों पर सख्त कार्रवाई नहीं करती? ये आज के बड़े सवाल हैं। क्या मांगों को मनवाने के लिए हड़ताल ही एकमात्र उपाय है? और सरकार और कर्मचारियों की लड़ाई में जनता बीच में क्यों पिस रही है? अपनी राय आप हमें दे सकते हैं, फोन कर सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर लगातार आपके नंबर फ्लैश हो रहे हैं, आप किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं। हरियाणा में ज्यादातर संगठन नाखुश क्यों नजर आ रहे हैं? ये बड़े सवाल हैं आज के। सरकार क्यों हड़तालियों पर सख्त कार्रवाई नहीं करती और क्या अपनी मांगों को मनवाने के लिए हड़ताल ही एकमात्र विकल्प लोगों के पास रह गया है? चाहे आंगनबाड़ी वर्कर्स की बात कर ली जाए या कंप्यूटर टीचर्स की बात कर ली जाए, हर कोई हड़ताल के जरिए अपनी मांगों को मनवाना चाहता है। और हरियाणा में क्यों ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश नजर आ रहे हैं? ये बड़े सवाल आज के हैं जिन पर आप भी हमें अपनी राय दे सकते हैं, क्योंकि जनता की राय जानना बेहद जरूरी हमारे लिए है। इसलिए आप भी ज्यादा से ज्यादा कॉल करके अपनी राय रख सकते हैं, अपनी आवाज को देश की आवाज बना सकते हैं। सरकार और सरकारी कर्मचारियों के बीच की ये जो लड़ाई होती है, इसमें जनता क्यों पिसती है? क्योंकि लगातार सफाई कर्मचारियों की ओर से जो हड़ताल की जा रही है, जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हैं, जिसके चलते आम जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो सरकार हड़तालियों पर कार्रवाई क्यों नहीं करती? क्या मांगों को मनवाने के लिए हड़ताल ही एकमात्र विकल्प रह जाता है? प्रदर्शन का प्रदेश बन चुका है हरियाणा और लगातार अलग अलग संगठनों की ओर से प्रदर्शन किया जाता रहा है। हरियाणा में ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश नजर आ रहे हैं और अब सफाई कर्मचारियों की जो हड़ताल है वो कहां तक जायज है? लगातार 3 दिन से हड़ताल उनकी ओर से की जा रही है, लेकिन मनोहर सरकार की तरफ से अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई और साथ ही इस पूरे मुद्दे को लेकर चुप्पी साधे बैठी है सरकार। और इस दोनों की लड़ाई के बीच में जनता पिस रही है, कहीं ना कहीं गंदगी का सामना उन्हें करना पड़ रहा है, क्योंकि बेहद गंभीर ये मुद्दा है। इस मुद्दे पर आप भी अपनी राय रख सकते हैं। आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं। सरकार हड़तालियों पर क्यों कार्रवाई नहीं करती, ये आज के बड़े सवाल हैं। आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार हड़ताल उनकी ओर से की जा रही है, इसके साथ ही गंदगी के ढेर जब जगह जगह पर लग जाते हैं तो कहीं ना कहीं बीमारियां फैलने का डर भी बढ़ जाता है, जिसके चलते जनता को काफी दिक्कतें हो रही हैं और तरह तरह के जो उनके काम हैं वो भी ठप पड़े हुए हैं। सफाई कर्मचारियों की हड़ताल कितनी जायज है और सरकार इन पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं करती? क्योंकि अलग अलग संगठन पहले भी हरियाणा में प्रदर्शन करते हुए नजर आए हैं, जिसके बाद अब एक बार फिर से सरकार और सरकारी कर्मचारियों के बीच की जो लड़ाई है, इसके बीच में जनता पिस रही है। आप भी हमें अपनी राय दे सकते हैं। अगर आपके इलाके में भी सफाई कर्मचारियों की तरफ से हड़ताल की जा रही है जिसकी दिक्कत आपको उठानी पड़ रही है, तो आप भी अपनी राय दे सकते हैं कि इसे लेकर सरकार को क्या समाधान करना चाहिए या फिर अभी तक मनोहर सरकार इसे लेकर क्यों चुप्पी साधे बैठी है। ये बड़े सवाल आज के हैं। साथ ही आपको बता दें कि इससे पहले बंसीलाल की जब सरकार थी उस वक्त भी इसी तरह का माहौल बन गया था। सफाई कर्मचारी जो हैं वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए थे, जिसके बाद उन सभी सफाई कर्मचारियों को टर्मिनेट कर दिया गया था। सरकार की ओर से यह ऐलान किया गया था, जिसके बाद नए सफाई कर्मचारियों को भरा गया था। तो क्या मनोहर सरकार भी अब फिर से इतिहास को दोहराएगी या फिर इनकी मांगों को मान लेगी? तो कार्यक्रम के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, नारायणगढ़ से सोनू फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सोनू, अपनी राय रखिए।
ये सर जो आप बता रहे हैं ना टीवी में,
जी
हाँ जी, ये इनके साथ ना बहुत बेइंसाफी हो रही है सफाई कर्मचारी के साथ। जो ग्रामीण सफाई कर्मचारी है ना जी,
जी
इनको ना ये चौथा महीना लग गया, अब भी इनकी तनख्वाह नहीं मिली है जी,
जी।
और बहुत परेशानी हो रही है जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सोनू जुड़ने के लिए और अपनी राय देने के लिए। तो हरियाणा में ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश हैं और सफाई कर्मचारी जो हैं वो भी हड़ताल पर हैं। कहीं ना कहीं सोनू का भी ये कहना है कि उनकी तनख्वाह उन्हें वक्त पर नहीं दी जा रही और समान काम समान वेतन की लड़ाई वो लड़ रहे हैं। साथ ही कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग भी उनकी ओर से लगातार की जा रही है और सरकार उनके इस प्रदर्शन पर ध्यान नहीं दे रही। कहीं ना कहीं चुप्पी साधे बैठी है सरकार, जिसके चलते जनता को बीच में पिसना पड़ रहा है और जनता को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो सफाई कर्मचारियों की हड़ताल कितनी जायज है, आप भी हमें कॉल करके बता सकते हैं। कार्यक्रम के अगले कॉलर गुड़गांव से सतीश हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सतीश, अपनी राय रखिए।
हाँ जी नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
बहन जी मैं सर्व कर्मचारी संघ पटौदी ब्लॉक का प्रधान हूँ जी।
जी
हाँ तो बहन जी एक तो 7-8 महीने सफाई वालों की तनख्वाह नहीं मिलती है और सरकार ने एक अपना चुनाव से पहले वादा किया था कि 3 साल वाले कच्चे कर्मचारी को पक्का करेंगे, पुरानी पेंशन लागू करेंगे, जो भी सरकार अब तक अपने वादे पे नहीं आ रही है।
जी जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो कहीं ना जी
मजबूरन आके हेलो
जी
हेलो
जी रखिए अपनी राय।
हाँ जी मैडम, मजबूरन आके हड़ताल का रास्ता बंद। हड़ताल तो देखिए अगर जब सरकार नहीं सुनेगी जब हड़ताल पे जाना पड़ता है कर्मचारियों को,
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं वादा खिलाफी का आरोप जो है वो भी लगाया जा रहा है सफाई कर्मचारियों की ओर से कि उनकी ओर से पहले कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की बात कही गई थी, लेकिन अब सरकार की ओर से वादा खिलाफी की जा रही है।
और सैलरी भी समय पे नहीं मिलती है।
आप भी इस मुद्दे पर अपनी राय दे सकते हैं। हरियाणा में लगातार क्यों प्रदर्शन नजर आ रहे हैं, ज्यादातर संगठन क्यों नाखुश नजर आ रहे हैं सरकार से, और जो सफाई कर्मचारियों की ये हड़ताल है वो कितनी जायज है, इन सभी मुद्दों को लेकर आप हमें अपनी राय दे सकते हैं। आपकी आवाज देश की आवाज बन सकती है। आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं, किसी भी वक्त आप कॉल कर सकते हैं और अपनी राय हमें दे सकते हैं, क्योंकि जनता की राय जानना बेहद जरूरी है और हरियाणा में ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश नजर आ रहे हैं। तो आज के ये बड़े सवाल हैं जिन पर आज हम आपकी राय ले रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि सफाई कर्मचारी जिस तरीके से लगातार हड़ताल कर रहे हैं, इसके चलते जनता बीच में पिस रही है और हरियाणा के अलग अलग जिलों से ये प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, जिसके बाद भी सरकार कोई कार्रवाई नहीं कर रही और अलग अलग जगहों पर ढेर लगे हुए हैं गंदगी के। लोगों का जो प्रतिदिन की दिनचर्या है वो भी प्रभावित हो रही है, लेकिन इसके चलते भी सरकार इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही, इस पर चुप्पी साधे बैठी है सरकार। तो क्या मांगों को मनवाने के लिए हड़ताल ही एकमात्र विकल्प लोगों के पास रह गया है? दिनेश अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं नारायणगढ़ से। दिनेश, अपनी राय रखिए।
मैडम जी, ये जो सरकार है ना, ये ना हमारे बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रही है।
जी
आप ये दिखाओ जी, आप बताओ कि ग्रामीण सफाई कर्मचारी है जो, इनको ना 4 महीने से वेतन भी नहीं मिला।
जी।
ये सरकार जो वादे करती है वो तो इन्हें पूरे बिल्कुल भी नहीं कर रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो इनका कहना है कि 4 महीने से वेतन भी सफाई कर्मचारियों को नहीं दिया गया, जिसके चलते रोष उनमें देखा जा रहा है, जिसके चलते ये हड़ताल उनकी ओर से की जा रही है। तो कई मुद्दे हैं, कई मांगे हैं जिनको लेकर लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है। तो कैथल से अगले कॉलर उदय सिंह फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। उदय, अपनी राय रखिए।
नमस्कार बहन जी।
जी नमस्कार।
पहले तो आप जो मुद्दे उठाने लग रहे हो तरह तरह के, बहुत बहुत बधाई हो आपका चैनल है। ऐसा चैनल कोई नहीं है जो आम मुद्दे उठाता है
जी।
और फिर दूसरी बात, जो सरकार कहती है भाई हम नंबर 1 है, ये नंबर 1 इसलिए है जैसे आप रोज देखते हो कदे कर्मचारियों की सफाई अभियान की हड़ताल है, कदे आंगनबाड़ी वर्कर की है, कदे बस स्टैंड वाले की है।
जी
मेरा ख्याल के 5-4 साल जो थे इनके, ये हड़ताल में और हरियाणा फूकने में चले गए। इन्होंने जो अपना मैनिफेस्टो था उस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया भाई हमने क्या वादे करके सरकार को बनाया था और कितने हमने वादे पूरे किए हैं और आगे का सपना पूरा ले रहे हैं। कदे विदेशों से बैंगन की बात करते हैं, कदे मंडी में जाकर इन्होंने ये नहीं देखा बीजेपी वाले ने भाई जो आप बार बार झज्जर से भिवानी से जो किसानों की आवाज उठाते हो, कभी भी इन्होंने आज तक ये स्टेटमेंट नहीं दी भी हमने जिम्मेदारों के लिए ये किया है, कर्मचारियों के लिए ये किया, आंगनबाड़ी वाले के ये किया है।
जी, जी।
कोई भी वर्ग, आप ये चैनल पे मैं आपकी रोज डिबेट सुनता हूँ, रोज मुद्दे सुनता हूँ और 8 बजे जो डिबेट पे बोलते हैं उनको भी जी करता है मेरा लाइव बात करने के लिए।
जी, जी।
कभी भी झूठ से अलावा, जुमले से अलावा बीजेपी ने कोई भी ऐसा काम नहीं किया भाई कोई भी वर्ग कोई भी कह दे भाई ये कर्मचारी, ये संस्था, ये सुखी है और ये सुख ले रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया उदय Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए। तो उन्होंने भी ये कहा कि जिस तरीके से लगातार आंगनबाड़ी वर्कर्स की ओर से भी प्रदर्शन किया गया, कंप्यूटर टीचर्स की ओर से भी धरना किया जाता रहा है, तो प्रदर्शन ही एकमात्र जरिया रह गया है लोगों के पास अपनी मांगों को मनवाने के लिए, और सरकार और सरकारी कर्मचारियों की लड़ाई में जनता पिस रही है। तो अपने दर्शकों को हम ये भी बता दें कि सफाई कर्मचारी जो हैं 3 दिन की हड़ताल का ऐलान उनकी ओर से किया गया था, लेकिन उसे अनिश्चितकालीन बढ़ाकर उनकी ओर से कर दिया गया है। आपको बता दें कि 3 दिन की हड़ताल का ऐलान सफाई कर्मचारियों की ओर से किया गया था, लेकिन अब उसे बढ़ाकर अनिश्चितकालीन धरना बना दिया गया है। तो अब देखना होगा कि सरकार इस पर क्या कार्रवाई करती है, क्योंकि अनिश्चित काल तक धरना उनकी ओर से दिया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि आज बड़े सवाल हम आपके सामने लेकर आए हैं। हरियाणा में ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश क्यों नजर आते हैं?
फतेहाबाद से अगले कॉलर श्याम फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। श्याम, अपनी राय दीजिए।
जी नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
जी ऐसा है जी, ये सफाई कर्मचारी हैं जो इनकी जायज मांगे हैं, सरकार को माननी चाहिए या नहीं माननी चाहिए, ये सरकार का काम है।
जी
लेकिन हम जनता इतनी गंदगी है, 3 दिन की गंदगी, सफाई कर्मचारी ना आएंगे तो कितनी मुश्किल होती है जनता को।
बिल्कुल
तो सफाई कर्मचारियों को ये भी चाहिए कि जिस शहर में वो रहते हैं, जनता उनकी है, उनका शहर है, तो ऐसा थोड़ा थोड़ा समय में सरकार को भी जताएं और जनता को भी कोई मुश्किल ना हो और हड़ताल भी करें।
जी।
हम जो उनकी मांगे हैं जायज, उनसे हमें कोई नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी है कि जनता को भी मुश्किल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उनका ही शहर है, जो भी शहर में वो नौकरी करते हैं। तो मैं तो देख रहा है कि दोनों तरफ से काम करके ऐसा किया जाए तो बहुत ही अच्छा होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए और अपनी राय देने के लिए। तो उनका भी यही कहना है कि जनता दोनों की लड़ाई के बीच में फंस चुकी है और जनता को कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि सफाई नहीं हो पा रही, गंदगी के ढेर लगे हैं। हिसार से अगले कॉलर हितेश फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। हितेश, अपनी राय दीजिए।
हेलो।
जी, अपनी राय दीजिए।
मैम, ये इनका कोई ये भाजपा अपने आपको
जी
कि भाजपा ये अपने आप को समझती है कि हम नंबर 1 है, ये वो कोई सुधार नहीं कर रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय देने के लिए। तो उनका कहना है कि भाजपा सरकार को कहीं ना कहीं जिम्मेवार इसके लिए ठहराया गया है कि सफाई कर्मचारियों की जो हड़ताल है इसे भाजपा गंभीरता से नहीं ले रही और भाजपा ही जिम्मेदार है इस हड़ताल की। तो क्या अपनी मांगों को मनवाने के लिए हड़ताल ही एकमात्र जरिया लोगों के पास रह गया है? क्योंकि पिछले कुछ दिनों में लगातार प्रदर्शन देखा जाता रहा है, हरियाणा में अलग अलग संगठनों की ओर से प्रदर्शन किया जाता रहा है और ज्यादातर संगठन जो है वो सरकार से नाखुश नजर आ रहे हैं। तो इसके चलते जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही आपको बता दें कि कहीं ना कहीं हमारे संवाददाता से जब हमारी बात हुई थी तो उनका ये कहना था कि जो अफसर हैं उनके ऑफिस में सफाई हो रही है, लेकिन जो आम जनता है उन्हें सफाई की ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जो अफसर हैं उनके जो कार्यालय है वहां पर सफाई देखी जा रही है, तो उन्हें इस तरह की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ रहा। अफसरशाही कहीं ना कहीं यहां पर नजर आ रही है। तो सफाई कर्मचारियों की हड़ताल कितनी जायज है ये तो सरकार को ही देखना होगा, लेकिन अपनी मांगों को मनवाने के लिए प्रदर्शन उनकी ओर से जो किया जा रहा है इससे आम जनता को बेहद परेशानी हो रही है। इस पूरे मुद्दे को लेकर आप भी अपनी राय दे सकते हैं और आज के जो सवाल हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप भी अपनी राय दे सकते हैं। देश की आवाज के साथ आप भी जुड़ सकते हैं और आपकी आवाज देश की आवाज बन सकती है। तो अपनी राय दीजिए, आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा उन पर कॉल कीजिए।
रोहतक से सुरेश फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सुरेश, अपनी राय दीजिए।
हाँ जी नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
ये जी रोज हड़ताल करे रहे हैं कभी ये मतलब देश के लिए अच्छा तो नहीं है।
जी।
एक आदमी ऐसा भी है जिसके पास 50 रुपए की भी दिहाड़ी नहीं है दिन में, उनके लिए क्या सोचेगी सरकार?
जी।
ये के बारे में सोचती रहेगी, ये फुर्सत नहीं लगने दे रहे कभी भी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए।
हाँ जी।
हिमाचल प्रदेश से अगले कॉलर सरकाघाट से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, अपनी राय दीजिए।
मैडम नमस्कार, नागेंद्र सिंह नेगी बोल रहा हूँ, सरकाघाट मंडी हिमाचल से।
जी नमस्कार। जी
मैडम हकीकत ये है कि जब भी ये विपक्ष में होते हैं कोई भी पार्टी तो इन्हीं हड़ताली कर्मचारियों को या हड़ताल करने वाले लोगों को प्रोत्साहन देते हैं।
जी।
जब ये सरकार में होते हैं तो उनको दबाने की कोशिश करते हैं।
जी।
मैडम हकीकत ये है कि क्या सरकार में रहते हुए इनके पास कोई सीआईडी रिपोर्ट नहीं होती, कोई खुफिया तंत्र नहीं है जिससे कि ये पता लगे कि असल में सरकारी कर्मचारियों की मांग क्या है, उसको वक्त रहते क्यों नहीं निपटाया जाता।
जी।
जब स्थिति जो है बद से बदतर हो जाती है, लोग सड़कों पे आ जाते हैं, तो उस वक्त ये उसका अल्टरनेटिव निकालने की कोशिश करते हैं। और मेरी एक गुजारिश और है कि सड़कों पे और जो सार्वजनिक स्थानों पे हड़ताल करने की सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए। इसको एसेंशियल एक्टिविटीज में शामिल किया जाना चाहिए इन सड़कों को। और जो नेशनल हाईवे जाम कर देते हैं दूसरे, जैसे दिल्ली में जंतर मंतर और दूसरे स्थान ऐसे बनाए गए हैं जहां पर कि हड़ताल आप कर सकते हैं, जहां पर आप नारेबाजी कर सकते हैं, अपनी आवाज उठा सकते हैं।
जी।
वैसे ही हर जिले में हर हेडक्वार्टर पे जो है वो हड़ताल का एक स्थान निश्चित किया जाना चाहिए ताकि आम आदमियों की जो समस्या खड़ी कर देते हैं, बिजली, पानी, सड़क, स्वास्थ्य, सारी सुविधाएं जो है चरमरा जाती हैं, जिससे कि आम आदमी को बहुत असुविधा होती है। इसका निवारण करना भी सरकार की पहली जिम्मेदारी होनी चाहिए। धन्यवाद, नमस्कार।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए। अगले कॉलर फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, पानीपत से विजेंद्र फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। जी अपनी राय रखिए।
हेलो
जी
मैडम जी, जो आज ये स्थिति आ रही है इसका सरकार जिम्मेवार है।
जी।
अगर सरकार झूठे वादे ना करे और लोगों को ना भुकाए तो क्यों आज ऐसी स्थिति आए?
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो सरकार हड़तालियों पर कार्रवाई क्यों नहीं करती और अपनी मांगों को मनवाने के लिए क्या हड़ताल ही एकमात्र विकल्प रह गया है? ये आज के बड़े सवाल हैं। तो गुरुग्राम से राजेश अगले कॉलर फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राजेश, अपनी राय दीजिए।
हाँ जी, कर्मचारियों को तो मजबूरन हड़ताल करना पड़ता है जी।
जी।
अगर कर्मचारी सरकार झूठे वादे ना करे तो कर्मचारियों को हड़ताल को कोई कारण नहीं बनता, कर्मचारी दुखी है। और हरियाणा सरकार तो सुन लो बात, हरियाणा में क्या पूरे भारत में बीजेपी सरकार फैल है जी कभी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए। तो उनका भी यही कहना है कि जनता जो है वो बीच में पिस रही है और कहीं ना कहीं सरकार इसके लिए जिम्मेवार है। और अभी एक दर्शक हमारे साथ जुड़े थे, उनका कहना था कि विपक्ष जो है वो भी महत्वपूर्ण भूमिका इस हड़ताल में निभाता है, क्योंकि विपक्ष कहीं ना कहीं प्रोत्साहन उन लोगों को देता है जिससे प्रदर्शन और ज्यादा तेज हो जाता है। रॉबिन हरियाणा से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। रॉबिन, अपनी राय दीजिए।
मैडम जी नमस्ते।
जी नमस्कार।
मैडम जी मैं इन कर्मचारियों से जुड़ा हुआ हूँ और मुझे इनकी हर एक तकलीफ का पता है।
जी
मैडम जी कच्चे कर्मचारियों का हक मारा जा रहा है ठेकेदारी के जरिए और इनकी तनख्वाह भी टाइम पे नहीं देते, 4-4 महीने हो जाते हैं।
जी
ठीक है, इनकी कोई सूझबूझ नहीं लेती सरकार।
जी
4 महीने बंदा कहाँ से खाएगा, क्या खाएगा, कौन सी दुकान पे से राशन पानी लेगा।
बिल्कुल
ठीक है, राशन वाला ही मना कर देता है इनको सामान देने से। बेचारे बहुत मजबूर होके अपने घर का काम चला रहे हैं। तो बताओ मैडम जी कैसे चलेगा इनका? कच्चे कर्मचारियों की सत्ता में आने के लिए सरकार झूठे वादे करती है, पक्का करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन कुछ नहीं करते ये आने के बाद।
बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं वादा खिलाफी का आरोप सरकार पर लगाया जा रहा है।
तो इनका समाधान हो मैडम जी। हाँ जी, इनका समाधान हो, ये ठेकेदारी को बंद किया जाए, कच्चे कर्मचारियों को इंसाफ दिलाया जाए और इनको जल्द से जल्द पक्का किया जाए सरकार की तरफ से।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो उनका भी यही कहना है कि वेतन जो है वो वक्त पर नहीं मिल पाता, समान काम समान वेतन की लड़ाई वो लड़ रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि इसके अलावा कच्चे कर्मचारी जो हैं उन्हें पक्का करवाने की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन उनकी ओर से किया जाता रहा है। अपनी राय आप भी हमें दे सकते हैं, फोन कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा फोन करके आप भी अपनी आवाज को देश की आवाज बना सकते हैं। और सफाई कर्मचारियों की जो लगातार हड़ताल देखने को मिल रही है, अनिश्चितकालीन इस हड़ताल को अब कर दिया गया है। हालांकि 3 दिन की हड़ताल का ऐलान उनकी ओर से किया गया था, लेकिन अब इसे बढ़ाकर अनिश्चितकालीन धरना बना दिया गया है। जब तक सरकार उनकी मांगों को नहीं मानती तब तक धरना ये जारी रहेगा, ये हड़ताल जारी रहेगी। देहरादून से प्रदीप हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। प्रदीप, अपनी राय दीजिए।
फोन कर दे, देखो यहाँ पे अभी बता कर देखो, वो यही बता रहे अभी देखो।
जी प्रदीप
मैम यहाँ पे भी 7 तारीख से हड़ताल हो रखी है और इसी चक्कर में हो रखी है।
जी,
हाँ जी,
तो इसके चलते क्या क्या दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ रहा है?
सभी चीज़ का दिक्कत है, कई महीनों से तनख्वाह तनख्वाह और पक्के नहीं करे गए। यहाँ पे आज भी सचिवालय में हमने धरना दिया है, 3 दिन से, 7 तारीख से हड़ताल है हमारी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो प्रदीप के इलाके में भी इस तरह की समस्या आ रही है, आम जनता कहीं ना कहीं परेशान है। दर्शक प्रदीप हमारे साथ जुड़े थे, जिनका भी यही कहना है कि कहीं ना कहीं आम जनता को ज्यादा दिक्कतें हो रही है।
सरकार और सरकारी कर्मचारियों के बीच की ये जो लड़ाई है, इसके बीच में जनता पिस रही है और जनता को भुगतान इस हड़ताल का करना पड़ रहा है, क्योंकि गंदगी चारों ओर फैली है। सफाई कर्मचारी अगर सफाई नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं बीमारियां फैलने का डर भी ज्यादा हो जाता है और बड़ी बीमारियां भी यहाँ पर फैल सकती है, जिसके चलते आगे जाकर बहुत दिक्कतों का सामना जनता को करना पड़ेगा। और हरियाणा में ज्यादातर संगठन सरकार से नाखुश नजर आ रहे हैं। देहरादून से एक कॉलर हमारे साथ जुड़े थे, उनका भी यही कहना था कि देहरादून में भी इस तरीके के हालात नजर आ रहे हैं और सरकार हड़तालियों पर कार्रवाई नहीं करती और उनकी मांगों को लेकर आश्वासन भी उन्हें नहीं दिया जा रहा। जबकि कुछ सफाई कर्मचारियों का ये भी कहना है कि वादा खिलाफी उनके साथ की जा रही है। पहले सरकार की ओर से कह दिया गया था कि कच्चे कर्मचारी जो हैं उन्हें पक्का किया जाएगा, लेकिन अब सरकार अपने वायदे से मुकर रही है और सरकार की ओर से अब उनकी मांगों को नहीं माना जा रहा। तो बेहद गंभीर ये मुद्दा है, आम जनता से जुड़ा है, क्योंकि सरकारी कर्मचारी और सरकार के बीच में आम जनता पिस रही है, क्योंकि सफाई न होने से बीमारियां फैलने का डर भी ज्यादा बढ़ जाता है। और इसी के चलते ये मुद्दा आज हम आपके सामने लेकर आए हैं। आज के बड़े सवाल आपके सामने है, आप भी इन सवालों के जवाब हमें दे सकते हैं और अपनी राय हमारे साथ रख सकते हैं। तो आपकी राय जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि जनता की राय जानना Khabrain Abhi Tak के लिए बेहद जरूरी है। फतेहाबाद से अगले कॉलर अजय सिंह फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। अजय, अपनी राय दीजिए।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।